नमस्कार, आदाब। आपने देखना शुरू कर दिया है Democratic Charkha और मैं हूं आपके साथ अनुप्रिया। इस वक्त हम मौजूद हैं रामकृष्णा नगर थाने के पास और आज हम आपके सामने एक ऐसा केस साझा करने जा रहे हैं जो आपके दिल को दहला देगा। जी हाँ, पारिवारिक यौन उत्पीड़न का मामला सामने आया है जिसमें एक महिला ने, पीड़िता ने ये इल्ज़ाम लगाया है खुद के मामा पर कि वो एक लंबे टाइम से उसको सेक्सुअल अब्यूज़ करते थे और जब इस चीज़ की, इस चीज़ के बारे में उन्होंने अपने परिवार से ये सारी चीज़ें साझा की तो उसके परिवार वाले क्या कुछ कह रहे हैं और क्या कुछ मामला है, चलिए हम सीधे जुड़ते हैं उस पीड़िता के साथ और जानने की कोशिश करते हैं कि क्या है।
मैं काफ़ी सालों से अपने मामा का अ, जो अ, मेरे साथ जो गलत व- बर्ताव है, जो मुझे गलत नीयत है मेरे मेरे लिए, वो अ, मैं झेलती आई। और स्टार्टिंग में अ, मुझे लगता था कि अ, मैं समझ नहीं पाती थी, लेकिन जब मैं अ, मेरे मैं देखी, मैं गौर की तो मैं देखती थी कि मैं अ, जो उनका पहला बर्ताव था मेरे लिए, मैं रात में मैं सोई रहती थी तो आधी रात में उठ कर के मेरे हाथ में टच करना, मेरे गलत अंग, गुप्त अंगों पे टच करना, और जब मेरी नींद खुलती थी तो वो झट से वो हट जाते थे और मैं देखती थी कि कौन है आसपास, तो मैं देखती थी सब सोया रहता था, मामा जगे हुए रहते थे। और आगे भी मैं रातों को जब मैं सो सोती थी तो कभी-कभी मेरी नींद टूट जाती थी, फिर मेरे मन में एक डर बैठ गया कि हम रात में सो नहीं पाते थे। और उसके बाद फिर मेरे मामा मुझे गलत नज़रों से मुझे मतलब घूरा करते थे, मुझे बहुत गंदा लगता था देख कर के और मुझे बहुत घिन आती थी, और जिसकी जिसकी वजह से मैं ये सब जानकारी मैं अपने घर वालों को भी दी, लेकिन मेरे घर वालों ने बोला कि तुम इग्नोर करो बरखा, तुम ठीक से रहो और मामा खुद ठीक हो जाएंगे, और क्योंकि अगर तुम सही रहोगी तो वो कुछ नहीं कर सकते। को मैं बताई, मैं अपने मम्मी पापा, नाना नानी, भाई बहन, चाचा चाची सबको मैं बताई, लेकिन किसी कोई के के बस में नहीं था कि वो कुछ वो कुछ भी मेरे लिए कर सके।
हमारे साथ इस वक्त बरखा के परिवार से भी लोग हैं, हम सीधे इनसे बात करते हैं। क्या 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 मामला है? कुछ नहीं बात करेंगे, नहीं बात करना चाहते, नहीं बात कर देना चाहते हैं।
नहीं कुछ बात करना,
हम बात करेंगे यहाँ पे मौजूद एक और जो बरखा की सहेली है शिल्पी से, जिन पर जानलेवा हमला किया गया है और ये हमला बरखा के परिवार वालों ने किया है। ये वही परिवार वाले हैं जो अभी हाथ हिलाकर ये कह रहे थे कि हम कोई बाइट नहीं देंगे और हमको कोई मतलब नहीं है। ये जो चोट लगा है आपके सर पे, काफ़ी कुछ ज़्यादा गहरा चोट लग रहा है, कौन है? आप क्या उनकी उनको पहचानते हैं? किन लोगों ने आप पे इस तरीके का हमला किया?
बरखा के घर वालों ने, उसके पापा इंदेश्वर मंडल, उसके मामा जो है मुन्ना, वो उसका दोनों भाई विकास और हर्ष, और एक भाई है जिसका नाम है शिवम, वो लोग सब और उसकी माँ पीछे से पकड़ी हुई थी और मेरा ये हाल कर दिए वो लोग। बहुत मारा उन लोगों ने मुझे। हाँ, मैं ये बताना चाहूँगा कि मैं एक ट्रांसमैन हूँ और हमारे कम्युनिटी में हमेशा ये सब होते रहता है कि हमें भेदभाव की नज़रों से देखा जाता है, जबकि सब कुछ सरकार ने क्लियर कर दिया, फिर भी हमारे साथ ऐसा भेदभाव क्यों हो रहा है? हर जगह हमें क्यों मारा पीटा जा रहा है? मुझे न्याय चाहिए और मैं चाहती हूँ कि आप ये न्यूज़ फैलाएं और हमें न्याय दिलाएं। और सरकार से और प्रशासन से भी यही रखती हूँ कि हमें प्रोटेक्शन दिया जाए और इन लोगों को सख्त से सख्त कार्रवाई किया जाए। किसी भी को भी इतने रात को घर में जाके ऐसे नहीं पीटा जाता जिस तरीके से इन लोगों ने पीटा और मेरा सर फोड़ दिया।
तो अभी आपने देखा शिल्पी ने किस तरीके से आप बीती अपना साझा किया, साथ ही साथ वो गुहार लगा रही है रामकृष्णा नगर थाना के तमाम जो पुलिसकर्मी हैं उन लोगों से कि जल्द से जल्द जिन्होंने उन्हें इस तरीके का हमला किया है, जिन्होंने इस तरीके से उन्हें घायल कर दिया, उन सारे लोगों पे कार्रवाई करने के लिए, छानबीन करने के लिए और जल्द से जल्द न्याय की गुहार कर रही हैं। साथ ही साथ बरखा ने भी ये कहा है कि वो अब अडल्ट हो चुकी हैं, वयस्क हो चुकी हैं और वो उस परिवार में नहीं जाना चाहती जिस परिवार में उन्हें बचपन से ही पारिवारिक यौन उत्पीड़न का सामना करना पड़ा। आपकी इस पूरी रिपोर्ट पे क्या राय है हमें जरूर कमेंट करके बताइएगा। मैं अनुप्रिया, कैमरामैन नाजिश के साथ, आदाब।